जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। अभी स्क्रीन पर आप एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन का डेट मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं। यहां पर आप देख लीजिए 18/4/2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और ये नोटिफिकेशन टाटा की तरफ से जारी किया गया और अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटी के अंतर्गत यहाँ पर आपको भर्ती देखने को मिल रही है। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा इसका फॉर्म कैसे भरना है, उसके बाद आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल के भी द्वारा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वेबसाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पर इसके अंतर्गत आप इस वेबसाइट के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें करना कुछ भी नहीं है, आपको सबसे पहले आपको अपना नाम यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिएगा। सबसे पहले आपको डे, मंथ और ईयर यहाँ पर लिखना है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा, मेल है तो मेल पे क्लिक कीजिएगा, फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक कीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको कम्युनिटी अपना यहाँ पर सेलेक्ट करना है, मतलब कि आप जनरल के अंतर्गत आते हैं या SC ST के अंतर्गत आते हैं, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका कैटेगरी होगा आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको जो देखने को मिल रहा है, यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होगा, जो प्रोसेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और जो यहाँ पर डोमिकल जो स्टेट रखा गया वो झारखंड रखा गया, तो आप इसको भी सेलेक्ट कर लीजिएगा, या आप इसके अंतर्गत नहीं आते तो आप इसको छोड़ दीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी आपको फिल करना पड़ेगा और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी आप ईमेल आईडी यहाँ पर फिल कर रहे हैं वो आपका एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि जो भी यहाँ पर इसके बारे में कोई भी अपडेट आएगी फॉर्म भरने के बाद वो अपडेट की आपको जानकारी मिलती रहेगी। नीचे आप आएंगे साथियों 7वें नंबर पे यहाँ पर कहा जा रहा है उसी ईमेल आईडी को दोबारा यहाँ पर फिल करना है बिना कॉपी पेस्ट किए, ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर भी फिल करना है और ये जो मोबाइल नंबर होना चाहिए यह हमेशा एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि ईमेल आईडी पे यदि मैसेज नहीं आता है तो आपको मोबाइल नंबर पे मैसेज देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप अगला भी यहाँ पर दे सकते हैं, दो यहाँ पर मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद यहाँ पर 10वें नंबर पे आपको जो देखने को मिला है your Aadhaar number, जो भी आपका आधार नंबर होगा आप यहाँ पर फिल कीजिएगा। अब यहाँ पर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आपको देखने को मिला है कि आप आईटीआई किस ट्रेड से किए, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया your trade in ITI, तो फीटर से किए होंगे तो फीटर पे टिक कीजिएगा। और इसमें आपको बता दूं फीटर ट्रेड के लिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए। और नीचे आप आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर मैकेनिक मोटर व्हीकल है, डीजल मैकेनिक है, मशीनिस्ट है और वेल्डर, और भी बहुत सारे ट्रेड आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पर फिल करना है। देखिए इसमें आईटीआई वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जो छात्र अपेयरिंग वाले हैं, मतलब कि फाइनल ईयर उनका कंप्लीट हो चुका है लेकिन अभी तक उनका रिजल्ट नहीं आया है, वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि यदि आप आईटीआई पास है तो आईटीआई पास पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा।
यदि आप अपेयरिंग वाले अभी तक आपका ITI का रिजल्ट नहीं आया है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर फॉर्म भरने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से फॉर्म भर के आप सबमिट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया जिसके बारे में मैंने आपको शुरुआत में बताया, इसमें आपको इसके बारे में फुल डिटेल में जानकारी देखने को मिल जाती है जो वहाँ पर आपको देखने को मिली है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा एक चीज़ को, इसमें जो आपका एज जो आपका काउंट किया जाएगा, यहाँ पर आपको 1 अप्रैल यहाँ पर देखने को मिला है। 1 अप्रैल 1993 से आपका 1 अप्रैल 2005 के बीच आपका जन्मतिथि होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और यदि आपने पहले से किसी भी अप्रेंटिसशिप संस्था में आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा है, चाहे आपने गवर्नमेंट से किया है या आपने प्राइवेट से, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। और दूसरी बात एक चीज़ और भी ध्यान रखिएगा, आपको सबसे पहले अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है, तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। और यदि आपको जानकारी नहीं है कि मोबाइल के द्वारा कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप मात्र एक वीडियो देखकर आसानी से मोबाइल के द्वारा भी रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको एज के बारे में जानकारी देखने को मिल जाती है। तो जो आपका एज होना चाहिए इसके बारे में आप यहाँ पर देख लीजिए। इसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया कि 1 अप्रैल 1993 से और 1 अप्रैल 2005 के बीच आपका जन्मतिथि होना चाहिए। और जो आपका जो यहाँ पर ITI complete होना चाहिए, आपने प्राइवेट से कर रखा है या गवर्नमेंट से, दोनों लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखने को मिल जाता है आपके इसके बारे में कुछ अदर यहाँ पर नोट जो कि रिमार्क यहाँ पर लिखा गया, या आप नोट समझ सकते हैं या रिमार्क करके एक ही बात है। तो इसके बारे में आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, जिसमें साफ तौर पे लिखा गया है जिसमें आपको 1 साल की ट्रेनिंग दिया जाएगा और इसमें जो आपका लोकेशन रखा गया झारखंड रखा गया है, तो झारखंड पर आपको बुलाया जाएगा। अब इसमें सिलेक्शन आपका कैसे होने वाला है तो नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ जाएगा सिलेक्शन प्रोसेस। और सिलेक्शन प्रोसेस के आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो इसमें साफ तौर पे लिखा गया रिटेन टेस्ट होगा, इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल टेस्ट होगा और इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सभी प्रक्रिया आपको देखने को मिलेगी। यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इस तरह की छोटी बड़ी भर्तियों की आपको अपडेट चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। इस तरह की नई नई भर्ती की जानकारी आपको मिलती रहेगी और कोई भी फॉर्म आता है तो आसानी से घर बैठे भी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।